नमस्कार, आज हम भारत में जो चल रहे विबिन डिजिटल रिफॉर्म्स हैं, उनके बारे में बात करेंगे अब ये सेक्शन आपके सभी प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए बहुत महत्पूर है, खास करके ने इसमें हम विबिन computer terminologies समझेंगे, तो दो प्रमो computer terminologies हम यहां सबसे पहले बात करते हैं पहली है data analytics और दूसरी है data mining, data mining जो हमारे प्रधान मंत्री है, उनकी जो 15 अगस की speech थी, उसका भी हिस्सा था इसलिए यह और भी महत्पूर है 2017 में सभी प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए, तो सबसे पहले यह समझते हैं कि analytics और mining में अंतर क्या है, अगर मुझे कोई जानकारी दी गई है, मुझे उतने ही दायरे में रहे कर, उसको विबिन विबिन छेत्रों में विभाजित करना है या उसको अलग-अलग तरीके से दिखाना है, यह बता के कि यह age group के हिसाब से है, यह gender के हिसाब से है, यह religion के हिसाब से है, caste के हिसाब से है, तो वो हो गया data analytics, data analytics में जो दिये गई जानकारी है, हम उसी के आसपास उसी को analyze करते हैं, उसी को समझने के कोशिश करते हैं, और से data analytics में हम hypothesis को test कर सकते हैं, इसको check करने के लिए जो विभिन languages काम में आती हैं, computer में वो मुख्यत पाइथन, R languages हैं, और ये business analytics में भी काम में आता है, इसकी मदद से हम किसी भी एक fix question, किसी भी एक सवाल की बारे में एक उत्तर निकाल सकते हैं, अब अगला होता है data mining, data mining data analytics से थोड़ा अलग है, क्योंकि data mining में हम उसके अंदर शोद कर रहे हैं, और नई जानकारी निकालने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमारे पास जो दी गई जानकारी है, उससे जब हम नई जानकारी निकालने की कोशिश करते हैं, तो उसे हम कहते हैं data mining, data mining दो तरीके से हो सकता है, descriptive या predictive, descriptive data mining वो होता है कि जिसमें जो दी गई जानकारी है, उसी से हम जानकारी और बनाने की कोशिश करें, जबकि predictive में यह होता है कि हम forecast करें, कि जैसे हमने कहा कि भारत में demonetization हो गया, विमुद्रिकरण हो गया, तो इसका आने वाले 10 साल बाद क्या असर होगा, तो वो हो गया predictive, जिसमें हम forecast करते हैं, आगे क्या होगा, उसकी analysis करने की कोशिश करते हैं, तो data mining की मदद से हम नए trends का पता लगा सकते हैं, पर इसमें हम किसी भी यह question का एक fix answer निकालके नहीं दे सकते हैं, और hypothesis test नहीं कर सकते हैं, जैसा कि हम data analytics में करते हैं, data mining करने के लिए कुछ हैं, जो काम में आती हैं, जैसे artificial intelligence, patent distribution या statistics सांखिकी, जिसको हम बोलते हैं, तो यह कुछ चीज़ें हुई, जो data mining और data analytics के बारे में हैं, अब हम इस चीज़ के बारे में बात करते हैं, कि जो हम बोलते हैं, कि पुराने जमाने में या जो conventional system था, वो क्या था, उसको हम बोलत बार्टर सिस्टम, बार्टर सिस्टम में क्या होता था, कोई मुद्रा नहीं थी, किसी भी तरह के कोई मुद्रा exist नहीं करती थी, मेरे पास समान A है, मैं वो समान A दे के समान B रोंगी, और ये दोनों चीज़ें आपस में A और B exchange करेंगे, उसको हम कहते थे बार्टर में होने लगा, जिसमें आपके सिक्के या नोट आने लगे, फिर दीरे दीरे आगे चलके क्या हुआ, और डेवलप्मेंट हुआ, हमने बोला credit card या debit card आने लग गए, इसी तरीके से prepaid instruments आने लग गए, फिर दीरे दीरे हम इससे भी आगे बढ़ गए, हमने बोला net banking होने ल खर्मा कराने की जरूरत है या ना निकालने की जरूरत है, इसके बाद में, जो हम बात करते है, तो यह सारा जो था, जो net banking से हम कहते हैं, यह हमारा digital revolution था, जो payment systems में आया, और इसके बाद जो हम बात करते हैं, वो weapon prepaid instruments की बात करते हैं, जिसके बादे में अभी हम और detail में सम बचते हैं, तो सबसे पहली बात तो ये है कि Prepaid Instruments क्या होते हैं, Prepaid Instruments आपके debit card या credit card से थोड़े भिन्द होते हैं, क्योंकि इसमें उस card में उतना fix amount है, जैसे मैंने बोला कि मेरे पास 1000 रुपे का Prepaid Instrument है Amazon का, तो इसका मतलब वो 1000 रुपे मेरे उस card में है और मैं वो 1000 रुप और उस तरह की चीज़ों को हम बोलते हैं, Prepaid Instruments, अब ये किस-किस तरीके से हो सकते हैं, या आपके किसी इंटरनेट के खाते में हो सकते हैं, या आपके किसी online wallet में हो सकते हैं, mobile accounts में हो सकते हैं, या paper voucher की तरह हो सकते हैं, RBI की guidelines के हिसाब से Prepaid जो instrument है, उसका amount 50,000 से जादा नहीं हो सकता है, और ये भी consumer के लिए और merchant के लिए अलग-अलग है, जो खरीदार है, उसके लिए 20,000 रुपे प्रतिमाह तक हो सकता है, और 1,00,000 रुपे तक अगर वो करना चाता है, तो उसको bank में जाके KYC करवाना पड़ेगा, मतलब know your customer, merchant के लिए 50,000 हर महीने के limit है, औ और save declaration करना पड़ता है, और 1,00,000 से जाधा आगर है, तो KYC करवाना पड़ेगा, अब जैसा कि हमने बोला सबसे पहले physical cash payment होता था, note की अदला बदली होती थी, अब हम उससे आगे बढ़के हमने बोला debit card, credit card आएंगे, फिर internet banking हुई, फिर आपके prepaid card आए, जिसको हम smart card या mobile prepaid cards बोलते हैं, अब जो हमारा नया concept है, वो है e-wallet या e-currency का, और finally, जिसकी तरफ हम जा रहे हैं, वो है virtual currency, जिसको हम bitcoins बोलते हैं, और bitcoins पे हमने एक अलग class ली है, जो आपके आने वाले exams के लिए बहुत important है, क्योंकि ये एक नया concept है, payment systems में, इसलिए और भी ज्यादा important है, अब जब हम prepaid instruments की बात करते हैं, तो ये 5 तरीके के हो सकते हैं, सबसे पहला है closed payment system, closed payment system मतलब, जिस व्यक्ती से या जिस institution से मुझे वो card मिला है, मैं वो पैसा सिर्फ उसी institution में जाके खर्च कर सकती हूँ, जैसे मेरे पास अगर Amazon wallet है, तो मैं वो पैसा सिर्फ Amazon पे खर् closed system, अगला है semi closed system, semi closed system का मतलब ये है कि किसी एक institute से मुझे card मिला है, किसी एक organization से मुझे card मिला है, पर उसका कुछ-कुछ organization से contract है, और जिन-जिन से contract है, मैं उन सब जगे वो card खर्च कर सकती हूँ, या उस wallet से खर्चा कर सकती हूँ, पर मैं उससे कोई cash withdrawal नहीं करवा सकती तो जैसे आपका pay you हुआ, mobiwick हुआ, paytm हुआ, ये सब क्या हुआ, ये सब semi closed system है, क्योंकि इनका कुछ-कुछ-कुछ-कुछ merchants के साथ tie up है, जो जो paytm या pay you accept करते हैं, आप उनकी या उससे payment कर सकते हैं, ये उनका आपस में contract है, पर इसमें कोई भी cash withdrawal नहीं हो सकता, मैं य अगला है semi open system, semi open system में ये होता है, कि मैं जो point of sale terminal machines है, वहाँ पर वो card खर्श-कर सकती हूँ, पर इसमें वापस वो ही है कि आपका cash withdrawal नहीं हो सकता, तो transaction कितना होना चाहिए, 10,000 से ज़्यादा के transaction पर मुझे इसमें KYC करवाना पड़ेगा, open system में आप सामान भी करीज सकते ह हैं और cash withdrawal भी कर सकते हैं, जैसे अगर मैं कहूं कि मेरे पस visa का 1000 रुपे का card है, तो वो card, जो prepaid card है 1000 रुपे का, उससे या तो मैं जाके खर्चा कर सकती हूँ, या ATM machine पर जाके उससे वो 1000 रुपे withdraw करवा सकती हूँ, दोनो options available हैं, तो वो हो गया आपका open system, और आखिर होता ह है आपका mobile prepaid instruments, जिसमें आप mobile में पैसा डलवाते हैं, या mobile का आपको card मिलता है, मुखिता mobile service providers ही देते हैं, और ये आपके top time के तरह सबसे ज़्यादा commonly काम में आता है, तो ये हो गया mobile prepaid instruments, अब bitcoin जैसा कि हमने बोला हम एक class में already ले चुके हैं, आप यहाँ पर जाके उसकी detail समझ सकते हैं, अब अगर हम दुनिया भर में देखें, तो अलग-अलग payment systems हैं, जो पूरी दुनिया में चलते हैं, जैसे Korea में KFTC है, UK के SIPA है, BACS है, चाइना में China Union पे हैं, तो इस तरीके से अलग-अलग payment systems, अलग-अलग countries में कारगर हैं और सुचारू रूप से चल र Corporation of India, जो कि 2008 में शुरू हुए थी, और Certificate of Commencement of Business जो इसको मिला था, वो 2009 में था, Companies Act के अंदर ये आती है, और इसका मुख्योदेश ये है, कि अपने जितने भी member banks हैं, और customers हैं, उनको जादा से जादा benefit पहुँचे, इसी के अंदर में एक system आया, जिसको National Financial Switch कहा गया, ये भारत का सबसे बड़ा network है, जो shared ATM network हम होते हैं, जिससे हम ये समझते हैं, कि भारत के सारे ATM, जो automated teller machines हैं, वो connected हैं या वो एक shared network पे रहते हैं, ये 2004 में Institute of Development and Research in Banking Technology द्वारा बनाया गया था, और NPCI द्वारा चलाया जाता है, अब तीन तरह के payment gateways के हम बात करते हैं, UPI, USSD औ और AEPS, UPI या Unified Payment Interface, अगला है USSD जो कि mobile से होता है, जो कि हम आगे समझेंगे, और AEPS जो आधार से होता है, हम एक एक करके तीनों के बारे में समझते हैं, सबसे पहले है UPI या Unified Payment Interface, जिसको हम peer-to-peer contact भी कहते हैं, जिसमें आप एक वेक्ती से दूसरे वेक्ती को request भी बेच सकते हैं, पैसा collect करने की, और ये single window system है, mobile payment के लिए, तो इसमें क्या हुआ, जो भी participating bank है, वो UPI पर enroll हो सकते हैं, और एक mobile application से वो payments ले सकते हैं, या payments बेच सकते हैं, 24-7 चलता है, 365 दिन चलता है, और इसमें दोनों systems है, push या pull का, अब इसमें और IMPS में थोड़ा सा difference है IMPS सिर्फ उनी दिनों हो सकता है, जिस दिन bank holidays नहीं है, इसमें bank holidays हो या ना हो, ये 365 दिन सुचारू रहता है, 24 गंटे सातो दिर, तो ये हो गया आपका UPI, इसका जो advanced, ये जो है, हमने जैसे की बात की, IMPS, जिसको हम immediate payment service कहते हैं, उसका एक advanced version है, और इसमें जब आप mobile से payment कर हैं, जैसे अगर मुझे मेरे किसी दोस्त को payment करना है, और मुझे उसका mobile number पता है, तो mobile number at the rate of SBI से अगर payment करेंगे, तो ये उसका एक kind of virtual address बन गया, तो जब भी आप payment करते हैं, जैसे आपने भी map से payment किया, तो एक virtual address create हो जाता है, और ये virtual address से finally payment हो सकता है, अब इसको आप payment ये दो तरीके से कर सकते हैं, या तो आपके पास कोई hyperlink आया है payment का, तो आप उसको click करके payment कर सकते हैं, या QR code, QR code जो black and white box में बना हुआ होता है, उसको हम QR code कहते हैं, और QR code से भी आप payment कर सकते हैं, इसी के दहाद आपकी भी map आई, जो कि NPCI लाया है, और ये एक mobile app है, UPI प points होंगे, उन पर bonus दिया जाएगा, या उनके लिए scheme आई है, और दूसरा है, कि merchants के लिए cashback scheme है, तो दो नई scheme सरकार ने introduce करने की कोशिश की है, IMPS की हम already बात कर चुके हैं, anytime, anywhere, पर ये real time repentance है, और UPI इसका भी advanced version है, जो immediately transfer करता है, IMPS 2010 में आया था, अब अगला जो हम बात कर सकते हैं, वो है AEPS, आधार enabled payment system, अब इसमें क्या नया वो है, इसका नया concept यह है, कि यह POS है, point of sale machine है, micro ATMs की बात की गई है, तो जिसमें आपके सारे bank account आधार number से linked होंगे, और आप आधार number के द्वारा payment का link कर सकते हैं, तो आधार से enabled होने पे आप 4 तरह के transactions कर सकते हैं, आप balance पता लगा सकते हैं, आप cash निकलवा सकते हैं, cash जमा करवा सकते हैं, और आधार से आधार, अगर आपको अपना आधार पता है और दूसरे वाले का आधार पता है, तो आप दूसरे आधार number पे payment deposit करवा सकते हैं, तो इसके लिए किस चीज की requirement है, सबसे पहले तो आध हुआ है अगला है स्टार नाइंटीनाइन हैश जिसको यूसस्टीप क्याते हैं और स्ट्रॉक्चर्ट सप्लिमेंटरी सर्विस डेटा इसकी सबसे इसका सबसे प्रमुक फायदा ये है कि ये बिना इंटरनेट कनेक्शन के चलता है आप अपने मोबाइल पे दबा के आप सेंड मनी करना चाहते हैं फिर वो आपको आगे फर्दर ऑप्शन देता जाएगा तो इस तरीके से यूसस्टी काम करता है जैसा कि हमने बात की इसका प्रमुक फायदा ये है कि ये बिना इंटरनेट के आप पैसे का आदान प्रदान कर सकते हैं ये सारे जी एसम नेट प्रदान करना चाहते है तो वो सारी सुविधाय इसमें अवेलिबल हैं अब सरकार ने कुछ टाउंशिप्स को Less Cash या Cashless Townships खुशित कर दिया है प्र०ौ उन टाउंशिप्स के लिए Criteria क्या है क्राइटरिया क्या ये है कि 80% से जादा transaction digital form में होना चाहिए, सारी families जो है वो digital literacy में cover होनी चाहिए, उनको digital साक्षरता दी जानी चाहिए और payments लेने के लिए infrastructure की जरूरत है, definitely credit card machine, GPRS machines की जरूरत है तो वो सुविधाएं देनी पड़ेगी, तो जितनी भी सरकार की townships हैं, जैसे भेल हुई, OANJC हुई, वो सब क्या हो गई हैं, उनको less cash township या cashless township घोशित कर दिया गया है अगला है BBPS, जिसको हम भारत bill payment system कहते हैं, इस payment system में अभी तो null, बिशली, यह सारी जो basic सुविधाएं, gas, यह सारी सुविधाएं जोड़ी भी हैं अभी जो 5 categories हैं, वो है electricity, gas, water, DTH और telecommunication अब आगे सरकार ऐसा बोल रही है कि insurance हुआ, mutual fund हुआ, school की fees हुई, local tax हुए, वो सब भी BBPS में आ जाएंगे और इसका BBPOU बना है, जिसको हम भारत bill payment operating unit कहते हैं, जो कि RBI की एक authorized unit है और इसमें भी वापस वो ही anytime, anywhere आप bill payment कर सकते हैं इसी की basis में फिर आपका भारत QR code चालू हुआ, QR code हमने अभी समझा था कि किस तरीके से black और white boxes में code होता है उसको अगर आप QR reader से scan करेंगे, तो आप उसके menu पे जा सकते हैं, या उस link पे जा सकते हैं basically तो भारत QR code चालू हुआ है, जो कि payment industry में एक नया बदलाव लाएगा, जिसमें QR code की मदद से आप payment कर सकते हैं NPCI ने develop किया है, और RBI ने इसके लिए 2016 में directives दिये थे तो इसमें मुख्या idea हमारा ये है, कि हम जादा से जादा innovation कर सकें, और जादा से जादा security बनाये रखें इसी तरह से आपका रूपे आया था, रूपे 2012 में launch हुआ था, NPCI द्वारा ये वापस बहुत एक तरह का credit card, debit card है, जो की बहुत popular हुआ, इसको domestic open loop multilateral system of payment माना किया है और इसकी सबसे खास बात ये है, कि इस product में बहुत ज़्यादा flexibility है, अलग-अलग platforms में काम कर सकता है, ATM में काम कर सकता है इसकी acceptance बहुत ज़्यादा है, और ये ही एक तरह का Indian society में ब्रांट बन चुका है Micro ATM, जो कि हमने अल्रेडी बात की, GPRS enabled है, point of sale machines है, ये बहुत कम power पे चलते हैं, इनकी operation cost बहुत कम है, जो normal land wire पे credit machines है उनसे कम power ये लेता है, और उसकी कम operation cost आती है, पर इसमें कुछ प्रमुक threats है, जो की मुश्किले इसमें हम कह सकते हैं, एक तो theft की है, skimming की हम बात करते हैं, data vulnerability और जो POS को attack कर सकें, इस तरीके के malware इसके लिए threat है अब हम बात करते हैं, governance की छेतर में digital का क्या योगदान है, तो सबसे हम पहले हम बात करते हैं, जो हम भारत में IT बोलते हैं, information technology तो जो government नया concept ला रही है, वो है IT plus IT is equal to IT, जिसका मतलब है Indian talent plus information technology will give you an India tomorrow तो ये एक नया concept है, जो government लाना चाहती है, जिसमें हम digital infrastructure, उसको और संपूर बनाना, empowerment और governance की बात करते हैं तो ये तीन प्रमुख चीज़े हैं, जिस पे सरकार focus करती है, और 9 pillars हमने दिये हैं digital India के पहला तो है कि broadband highway बनाना, अब इस broadband highway को बनाने के लिए वापस 3 criteria है, शहरी इलाकों में, ग्रामीन इलाकों में और एक पूरा national information infrastructure बनाना फिर सबको mobile connectivity प्रवाइड करना, public places पे internet प्रवाइड करना, इसके लिए common service centers बनाना अगला है e-governance, e-governance के लिए electronic database बनाना e-kranti जिसमें हम बोलते हैं electronic delivery of services, जिसमें health care, आपके किसान हुए, शिक्षा हुआ, स्वास्त हुआ, ये सारी चीज़े include होंगी फिर information to all, social media की तरफ से, government के platforms के द्वारा, सबको सब जानकारी उपलप्त करवाना इसका प्रमुक उद्देश है ज्यादा से ज्यादा electronics की manufacturing भारत में हों, उसके लिए engineering develop करना और मुख्य उद्देश ये है कि हमारा ultimately net zero import हो जाए, मतलब हम दूसरी country से कोई भी electronics procure ना करें, सारा electronics भारत में स्वयम बना है IT for jobs, अब ये सारा अगर हम करना चाहते हैं, कि हम electronics भारत में manufacture करना चाहते हैं, तो हमें हमारे IT को strengthen करना पड़ेंगा तो जो DATI है Department of Information Technology, वो इसको मुख्य रूप से देखता है फिर early harvest programs, मतलब क्या नए कदम उठाया जाए, जैसे universities में Wi-Fi लाया जाए, IT platform बनाया जाए, biometric attendance करी जाए स्कूलों में जिससे teachers की और staff की attendance जादा सुचारू रूप से बढ़ चरके, national portal for lost and found बनाया गया है इसी तरीके से सारी school books को e-books की तरह लाने की बात की जा रही है अब अगला है e-sign जिसको हम online digital signature service कहते हैं अब ये बहुत महत्पूर है, कई लोग इसको गलत समझते हैं लोग ये समझते हैं कि जैसे मैंने sign किया और ये sign मैंने computer पे करके उसको scan करके रख दिया तो वो मेरा e-sign या electronic sign है, ये electronic sign नहीं है ये समझता बहुत जरूरी है, electronic sign एक तरीके का verification है जो कि आपका आधार और finger printing के आपके biometrics से होता है तो अगर आप ये देखेंगे, तो आपके online signature की request जाती है service provider के पास, certifying authority उसको check करती है, data verify होंके वापस आता है authority से certificate issue होता है, और finally ये digital signature आता है, जिसमें आपका आधार और आपका biometrics होता है इसको हम e-signature कहते हैं, इस e-signature का मतलब वो कहीं से भी नहीं है कि आपने अपने signature को scan करके डाल दिया और वो e-signature हो गया तो सबसे महतपून चीज तो ये हुई, information technology act जो 2000 में आया था, उसने digital signatures को legal sanctity दी थी और ये जो digital signatures हैं, ये asymmetric crypto systems पर बेस जाएं, इसका मतलब क्या है, इसमें दो key होती है एक public key होगी, जो public के पास रहेगी, एक private key होगी, जो आपके पास रहेगी और सबसे महतपून चीज ये है, कि इसमें जो user है, उसको आप authenticate कर रहे हो और फिर ही आप उसमें trust कर सकते हो, क्योंकि उसका पूरा biometrics और आदार आपके पास है इसी तरीके से एक और योजना लाए गई जिसको digital या digilocker कहा गया digilocker का मतलब ये है, कि जितने भी certificates हैं, जितने भी important documents हैं, वो आप digital form में रहेंगे तो अगर मैं एक institute से pass out हुई हूँ और मैं दूसरे institute में apply करना चाहती हूँ तो मुझे अपने certificates ले लेके जाने की जरूरत नहीं है, वो institute digitally उन certificates को verify कर सकता है तो ये हो गया आपका digilocker और हर digilocker एक आदार नंबर के साथ linked होगा इसी तरीके से e-hospital आया, जो कि हमने पहले योज़ना में भी बात की थी e-hospital में आप online कहीं भी hospital में appointment ले सकते हैं आपकी lab report, OPD appointment और blood availability सब कुछ इसके द्वारा हो सकता है अगला है digitize India platform इसका मुख्योदेश क्या है? इसका मुख्योदेश यह है कि digitization services देना जैसे document को scan करना है, physical documents को computer पे लाना है यह सारी digitizing services provide करने को DPI कहा गया है तो इस innovative challenge को machine language के द्वारा या machine intelligence द्वारा कराया जा सकता है तो वो एक प्रमुख उदेश है जो हम करना चाहते है अगला है प्रगती प्रगती तीन लेवल पे है यह consumer की problems को solve करने के लिए एक platform बनाया गया है तो जैसे अगर मुझे कोई poster department में complaint है तो मैं उसको post office के complaint system पे डाल सकती हूँ अगर वहाँ पर भी resolve नहीं होती है तो एक और higher level पे डाल सकती हूँ तो इस तरीके से तीन लेवल पे बनाया गया है आप PMO complaint जो prime minister's office पे जाती है फिर union secretaries पे जाती है और chief secretaries of the state पे जाती है जो एक state level की है एक center level की है और एक PMO complaints है तो तीन लेवल पे जितनी भी आपकी grievance है या problem से उसका resolution होगा अब यह बहुत महत्कून कदब है national cloud जिसको मेगराज कहा गया है यह cloud computing में एक बहुत बड़ा effort है भारतिय सरकार का अब इसमें हमने चार services provide करने की बात कही गई है पहला तो है कि infrastructure हमें देना पड़ेगा इतना सब करने के लिए फिर उस service पे platforms ला सकते हैं अलग-अलग platforms उस पे install किये जा सकते हैं फिर software लाए जा सकते हैं और storage प्रवाइड किया जा सकते हैं तो अगर मुझे अपने कोई भी records save करने हैं तो वो cloud computing के माधियम से हो सकते हैं और जो government ने release किया है जो CDAC ने release किया है वो है मेगराज इसी तरीके से public wifi hotspots बनाने की बात की जा रही है तो major railway stations पे major city centers पे broadband से connectivity दी जाएगी जो की wireless broadband alliance 1 VBA के नाम से होगा और इसमें जो भी wifi zone होगा उसमें आपको internet access दी जाएगी और वहाँ पर hotspots develop किये जाएगे मुख्य था बड़े शहरों में और railway station पे इस पे अभी trial projects चालू है अगला है National Optical Fiber Network जो की high speed connectivity प्रवाइट करने की बात की चारी है internet की गाओं में मुख्य था और इसमें बहुत बड़ा एक infrastructure लगेगा क्योंकि सारी ग्राम पंचायत को अगर हम पहुचाने की बात करते हैं तो लगवाख धाई लाग ग्राम पंचायत है और वहाँ पर हमको 100 MPPS का connection पहुचाना है जो की अपने आप में बहुत बड़ा challenge है इसी तरीके से फिर भारत net आया भारत net ये कहता है कि at least 2 MPPS से 20 MPPS का connection तो सारे घरों में जाना चाहिए और ये US OF के द्वारा पूंड किया चाहेगा जिसको हम Universal Service Obligation Fund कहते हैं इसको तीन phases में लाया गया है 2017 तक हम कहते हैं कि हमने 1 लाग ग्राम पंचायत को connect कर दिया है हमारा उदेश है कि December 2018 तक हम 2.5 लाग ग्राम पंचायत को connect करें और उसके बाद हम future networking करें मतलब हम fibers जो हैं block से लेके district पे connect करें और इसको एक ring topology से connect करें 2018 से 2023 के बीच में Computer Malware अभी में बहुत ही important हो गया है Zev copy है आपका ransomware है तो यही सब आजकाल बहुत news में हैं तो इसके चलते computer malware पे हमने एक पूरी अलग class ली है जिसमें computer malware की terminologies discuss की गई है तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं अब सबसे महत्पूर्ण है seed act जो कि हिदराबाद में है उसने webin solutions निकाले है security को लेके तो वो क्या-क्या है जिसमें browser.js guard है जो आपके browser पे add-on की तरह install हो जाता है और कोई भी malicious attack होता है तो उसको check करने में मदद करता है इसी तरीके से app सामवे जिसको हम application white listing solution कहते हैं अब white listing और black listing में थोड़ा सा अंतर है black listing में हम कहते हैं यह site safe नहीं है इनको मत दिखाओ white listing में हम कहते हैं कि यह सारी site safe है इनको दिखाओ तो white listing के दुआरा आप applications execute कर सकते हो अपने system को system पे उसको app सामवेत कहा गया है फिर है आपका USB प्रतिरोध USB जो आपके USB drive pen drive होती है उस portable drive पे कोई भी unauthorized आदमी उसको use नहीं कर सकता है और उसका control कुछ limited लोगों को ही दिया जाएगा तो वो हो गया USB प्रतिरोध अगला है application and device control जिसमें anti-malware security solutions दिये जाएगे जो भारत में ही बने हुए है make in India projects के तहर्थ और M कवच जो आपके mobile को एक comprehensive security देगा जो आपके mobile पे एक कवच की तरह रहेगा और उसके द्वारा कोई भी आपके personal information को mobile से चुरा नहीं सकता तो यह सारे efforts CDEC द्वारा किये गए है अब अगला important है secure mail secure mail क्या होता है secure mail यह है कि आप जो mail किसी को भेज रहे हैं वो सिर्फ उसी दो लोगों के बीच में share होगी जानकारी तो इसमें दो प्रमुक चीज़े हैं authentication और encryption authentication और encryption कैसे होता है वो समझना जरूरी है तो इसके लिए तीन प्रमुक methods है SMTP जिसको हम secure mail transfer protocol क्याते है TLS transport layer security और SSL secure sockets layer यह कई बार इन पर सीधे इनकी full forms पर question आते हैं इनकी abbreviations पूछी जाती है तो इस तरीके से हमने कुछ प्रमुक चीज़ें cover की हैं जो digital reforms भारत में हुए हैं जो computer terminologies आपके लिए महतपूर्ण है हम आगे और भी computer से related प्रमुक developments देखेंगे एक और जो important class जो इसमें computers के लिए cover की गई थी वो ये थी जो decimal to binary और binary to decimal conversion था तो definitely आप इस channel पर बने रहें हम आगे से आगे और भी contemporary developments हो रहे हैं वो और share करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद